Hello dear student, welcome back to my YouTube channel Shivam Study Knowledge. Student, आज के इस video में हम class 12 अर्थशास्त्र के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 2024 बोर्ड एग्जाम में अर्थशास्त्र यानी economics का पेपर देने वाले हैं, तो हम उनके लिए लेकर आए हैं सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके 28 फरवरी 2024 के बोर्ड एग्जाम में 101% यही सारे प्रश्न आएंगे जो आज की इस video में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। इस बार हमारा जो 95 का टारगेट है वो हम आपको अचीव करा कर रहेंगे। बस video को लास्ट तक जरूर देखिएगा, 100 में से 95 प्लस बिल्कुल पक्का कर देंगे। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, मैं आपको तीन टाइप के क्वेश्चंस बताऊंगा। सबसे पहला आपका बहुविकल्पीय प्रश्न होगा, दूसरा आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न और तीसरा आपका लघु उत्तरीय प्रश्न। यानी सभी का हम आपको प्रश्न सहित उत्तर भी बताने वाले हैं। तो video आज का जो सबसे खास है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम बहुविकल्पीय प्रश्नों से शुरुआत करेंगे, फिर हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे। यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो प्रश्न क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक समिष्ट अर्थशास्त्र का विषय नहीं है, यानी इनमें से कोई एक जो है वो समिष्ट अर्थशास्त्र का क्या नहीं है, विषय नहीं है, ये आपको बताना है। यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शंस हैं, इनमें से आपका कोई एक करेक्ट आंसर है बताइए। तो फिलहाल जो पहले का आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, जो कि क्या है, मांग का नियम, ये समिष्ट अर्थशास्त्र का विषय नहीं है। इन सारे क्वेश्चंस को आप समझ सकते हैं और इसी तरीके से आपका प्रश्न आएगा बोर्ड एग्जाम में। समझ में आ गया। देखिए दूसरा प्रश्न है, अर्थशास्त्र के जनक कौन कहे जाते हैं। देखिए अर्थशास्त्र का जनक आप लोगों को पता होगा क्योंकि आप अर्थशास्त्र के स्टूडेंट हैं, economics के आप स्टूडेंट हैं और इनके जनक के बारे में आपको पता है। देखिए कमेंट में बता दीजिए हमारे बताने से पहले कि इनके जनक कौन है। फिलहाल मैं इसका राइट आंसर बता देता हूँ। देखिए दूसरे का आपका ए हो जाएगा, एडम स्मिथ हो जाएंगे अर्थशास्त्र के जनक। समझ में आ गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए तीसरा नंबर, निम्न में से कौन जो है आर्थिक क्रिया है। नहीं वाला शब्द आपका किसमें आया था। देखिए बोर्ड एग्जाम में काफ़ी स्टूडेंट जो कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसा मैं आपको बता दूं, देखिए जैसे यहाँ पर नहीं आया हुआ है, क्या है, नहीं आया हुआ है, लेकिन सब सब स्टूडेंट क्या समझते हैं कि आया है, क्या ये आया अर्थशास्त्र का विषय है। तो ये आपको कंफ्यूजन रहता है। बस आप क्वेश्चंस को 15 मिनट पूरा कंप्लीटली पढ़िए, फिर सारी चीज़ों को समझ में। देखिए यहाँ पर नहीं वाला शब्द को है, नहीं है, क्योंकि इसमें है कि निम्न में से कौन सा आर्थिक क्रिया है, तो इनमें से सभी हो जाएगा, यानी तीसरे का आपका डी हो जाएगा। उपभोग भी है, उत्पादन भी है और विनिमय भी है, जो कि क्या है, आर्थिक क्रिया है। समझ में आ गया। उसके बाद देखिए चौथा नंबर, भारत के वित्त मंत्री कौन है। ये आपका सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। VVI question कहना गलत नहीं है क्योंकि ये economics में यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो भारत के वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमण जी। कौन है? निर्मला सीतारमण जी है भारत के वित्त मंत्री, जो कि पूरा भैया साल का कितना खर्च हुआ, क्या हुआ, सारी चीज़ें पूरा कैलकुलेशन के साथ में हर साल के लास्ट मंथ में बताती है कि भैया क्या क्या देश के रोजगार में वृद्धि हुई, देश का रोजगार कितना बढ़ सकता है, क्या खर्च हुआ, किस चीज़ पर खर्च हुआ, तो पूरा मतलब एक प्रकार से कैलकुलेशन जैसे हम economics के स्टूडेंट में कहते हैं। समझ में आ गया। उसके बाद देखिए, बाद में देखिए पांचवा, वर्तमान युग में उत्पादन के कितने साधन हैं। वर्तमान युग की यहाँ पर बात हो रही है तो वर्तमान युग में जो उत्पादन के साधन है वो कितने हो जाएंगे, पाँच का आपका सी हो जाएगा। इनमें से उत्पादन साधन जो है पाँच है। समझ में आ गया। देखिए इसमें से आपका सी का पाँच हो जाएगा, वर्तमान युग में उत्पादन के साधन है। समझ में आ गया स्टूडेंट। चलिए देखते हैं, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसी तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं। छह नंबर देखिए क्या है, इसी समीकरण में स्वायत्त क्या है, स्वायत्त उपभोग कितना है, सौ है, जीरो पॉइंट फाइव, पचास या दो सौ। अब देखिए इसी समीकरण में स्वायत्त उपभोग की बात हो रही है। यहाँ पर देखिए जो समीकरण होगा क्या आएगा, समीकरण में आपको थोड़ा कैलकुलेशन के साथ में बता दूं स्टूडेंट। ये देखिए सी बराबर सौ, देखिए सी बराबर सौ प्लस जीरो पॉइंट फाइव वाई, ये आपका आएगा। इसी के साथ में देखिए ये आपका सबसे पहले आएगा, फिर इसके नीचे ये लिख कर आएगा क्योंकि इसी समीकरण के स्वायत्त उपभोग कितना होगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका सौ हो जाएगा। समझ में आ गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सातवां नंबर। ये देखिए सातवां नंबर, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? वित्त मंत्रालय के द्वारा, भारतीय रिजर्व बैंक, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन या केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन। तो इनमें से आपका डी हो जाएगा राइट आंसर, जो कि सातवें का डी बिल्कुल सही है। इनमें से आपको कोई भी क्वेश्चंस का ऑप्शन स्टूडेंट गलत लगे तो आप प्लीज हमें क्या है इंस्टाग्राम पर वीडियो के साथ में बताइएगा कि सर ये हमारा क्वेश्चन जो है, यानी इस वीडियो का ये क्वेश्चन आपका जो बता रहे हैं ये गलत है या इसका ऑप्शन मुझे गलत लग रहा है, प्लीज़ आप हमें कंफर्म करके बताइए, हम आप लोगों को ज़रूर बताएंगे, क्योंकि हमारे तरफ से कोई भी गलती नहीं होती है। सिर्फ जो बुक और क्या जो मैं सर्च करता हूँ गूगल पर जो भी सारी चीज़ें वो सर्च करता हूँ तो वहाँ पर भी गड़बड़ हो जाती है और बुक में भी कभी कभी ऑप्शंस गलत दे दिए जाते हैं, यानी ऑप्शंस इधर का उधर दे दिया जाता है। समझ में आ गया। साठवां नंबर देखिए क्या क्वेश्चन, समिष्ट अर्थशास्त्र के जनक कौन कहे जाते हैं? समिष्ट अर्थशास्त्र के जनक कौन कहे जाते हैं? तो भैया जे आर कीन्स हो जाएंगे इनमें से right answer. Ninth number question है, पूरक वस्तुओं के लिए मांग के तिर्यक लोच होती है, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या अनंत। तो जो नौ नंबर है इनमें से आपका ऋणात्मक हो जाएगा राइट आंसर। समझ में आ गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। देखिए मुद्रा स्फीति क्या है, मुद्रा स्फीति का नियंत्रण करने हेतु तो बैंक दर है, बताइए, बढ़ाई जाती है, घटाई जाती है, स्थिर रखी जाती है, शून्य की जाती है। तो दस का आपका ए बढ़ाई जाती है, राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से किसी का भी आपको विकल्प गलत लग रहे हैं या इधर का उधर कर दिया है तो बताइएगा हमें कमेंट में जरूर बताइए, आप लोगों की प्रतिक्रिया हमें वेट करती है।
प्रतिक्रियाएं का हमें इंतजार रहता है, जो आप लोग क्या है डाउट्स पूछते हैं। समझ में आ गया? चलिए देखते हैं। अब हमारा आ चुका है अर्थशास्त्र का महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न। यानी जैसा कि हमने बताया था वीडियो की शुरुआत में आप लोगों को कि मैं इसका क्या है आप लोगों को उत्तर भी देने वाला हूँ, प्रश्न सहित उत्तर रहेगा। दस दस प्रश्न हम आपको बताएंगे। जैसे दस, दस प्रश्न आपका बहुविकल्पीय कंप्लीट हो गया, दस प्रश्न में इसका अति लघु उत्तरीय का बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए क्लास ट्वेल्व अर्थशास्त्र का महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न लेकर आए हैं जो आपके इस बार के बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्या प्रश्न पूछा गया है, सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण से आ, क्या है आपका जो है अभिप्राय क्या है। जो सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण है इससे अभिप्राय क्या है ये बता रहा है। तो यहाँ पर देखिए आंसर, सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण अर्थशास्त्र से अभिप्राय उस अध्ययन से है, अर्थशास्त्र से अभिप्राय उस अध्ययन से है जिसमें ये अध्ययन किया जाता है कि विभिन्न क्रियाविधियाँ क्या है, विभिन्न जो क्रियाविधियाँ किस प्रकार कार्य करती है, जो विभिन्न क्रियाविधि किस प्रकार से कार्य करती है, ये सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण का क्या है अभिप्राय है। अब यहीं पर अर्थ पूछ लिया जाता तो आपको अलग प्रकार से पूछा जाता, अलग प्रकार से देखिए अर्थ आशय ये सारे एक ही है। काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं ये एक ही है, इसका आंसर जो है आपको एक ही तरीके से देना है। क्वेश्चंस घुमा फिरा कर आ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है, एक वस्तु की मांग को लोचदार कब कहा जाता है। जो हमारा economics में क्वेश्चन है कि एक जो वस्तु है इसके मांग को लोचदार कब कहा जाता है, इसके बारे में बताना है। तो देखिए मांग लोचदार तब कहलाती है, क्या है, तब कहलाती है जब मांगी गई मात्रा में प्रतिशत, जो मांगी गई मात्रा है इसमें प्रतिशत परिवर्तन कीमत में प्रतिशत परिवर्तन से अधिक होता है। जो कीमत है इसमें प्रति क्या है पर क्या प्रतिशत परिवर्तन जो है क्या है अधिक होता है स्टूडेंट। तो इसी को हम एक वस्तु से मांग लोचदार कब कहा जाता है, वो इसी समय पर कहा जाता है या इसी तरीके से कहा जाता है। समझ सकते हैं क्वेश्चंस को। ज़्यादा जानकारी के लिए आप स्टूडेंट वीडियो को रोक कर भी सारी चीज़ों को समझ सकते हैं, क्योंकि आपके लिए क्या है समझना बहुत ज़रूरी है और पेपर आप ही बोर्ड एग्जाम में देने जाएंगे, हम देने नहीं जाएंगे, तो इसीलिए समझ लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन जब आएगा तो इसी तरीके से आप लिख सकते हैं। अब यदि आप इसको याद करे रहेंगे क्वेश्चन तो आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, ये नहीं कि आप बुक के हिसाब से या क्वेश्चन बैंक के हिसाब से आप एज इट इज लिखिए। आपको लिखना आता है, राइटिंग अच्छी है, आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। समझ में आ गया। उसके बाद में देखिए तीसरा क्या है, ह्रासमान पैमाने का प्रतिफल कब होता है। जो ह्रासमान पैमाना है इसके प्रतिफल कब होता है, तो आंसर देखिए ह्रासमान पैमाने का प्रतिफल तब होता है जब सभी आगतों के अनुपातिक, जो सभी आगतों है इसके अनुपातिक वृद्धि की तुलना में निर्गत में क्या है समानुपात वृद्धि कम होती है। जो समानुपात वृद्धि है ये कम होती है, इसी को ह्रासमान पैमाने का प्रतिफल होता है। यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए बोर्ड एग्जाम में जो आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न है ज़्यादा नहीं तीन नंबर का पूछा जाता है। तो तीन नंबर के लिए एग्जामिनर को आपको प्रूफ करना होगा कि भैया इतने शब्दों में हमने लिखा है। जैसे जो शब्द की ज़रूरत होती है, जो शब्द आपके वर्ड बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं जितने वर्ड में, एक अति लघु उत्तरीय प्रश्न का वो आपका 25 वर्ड होता है, तो 25 शब्दों में आपको लिखना है, उससे आप ज़्यादा लिखिए, कम मत लिखिएगा, क्योंकि एग्जामिनर को भी तीन नंबर देना है, तो भैया ये भी लगना चाहिए कि क्वेश्चन में दम है, आप में भी दम होना चाहिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आप पेपर देने जा रहे हैं, सारे क्वेश्चंस को आपको करना है। चौथा क्वेश्चन देखिए क्या है, बाजार का अर्थ लिखिए। बाजार क्या है आप लोगों को, को पता ही होगा, बाजार क्या है, मार्केट। मार्केट के बारे में आपको पूरा सारी चीज़ें बतानी है कि मार्केट होता क्या है। देखिए बाजार वो व्यवस्था है जो क्रेताओं, क्या है जो बाजार है वो व्यवस्था है जो क्रेताओं तथा जो विक्रेताओं का एक दूसरे के संपर्क में लाकर वस्तुओं तथा सेवाओं की बिक्री एवं खरीद को सुविधाजनक बनाता है। देखिए भैया क्रेताओं विक्रेताओं, क्या क्रेता जो देता है, विक्रेता जो हम जैसे लोग लेते हैं, तो एक दूसरे के संपर्क में, यानी जैसे भैया अब हम कुछ सामान बेच रहे हैं तो जो दूसरा पर्टिकुलर जो व्यक्ति है वो आएगा हमारे यहाँ पर सामान लेने, तो जिसे हम क्रेता है यानी हम देने वाले, वो विक्रेता है। क्या है विक्रेता क्रेता, विक्रेता क्रेता, दोनों का जैसे क्रेता विक्रेता, जैसे एक लेने वाला एक देने वाला, एक सामान बेचने वाला एक क्या सामान को लेने वाला, समझ में आ गया। क्रेता तथा विक्रेता एक दूसरे के संपर्क में लाकर वस्तुओं तथा सेवाओं की बिक्री को खरीद का, यानी बिक्री जो होता है जैसे बिक्री और खरीद का सुविधाजनक बनाता है ये बाजार। समझ में आ गया, तो इसी को बाजार कहा जाता है। छोटा छोटा आपको लिखना है, ज़्यादा बड़े में नहीं आपको लिखना है। काफ़ी स्टूडेंट सोचते हैं कि सर क्वेश्चन में इसका आंसर मैं थोड़ा बड़ा दूँ, देखिए बेटा बड़ा आपको देना नहीं पड़ेगा। देखिए कितने देना है आपको, 25 शब्दों, यानी जितना पूछा गया है उतने में ही दीजिए, क्योंकि आपको बोर्ड एग्जाम में सारे क्वेश्चंस को करना है। जितना ईजी हो सके उतने में बनाइए, क्या है। और राइटिंग में लिखिए, राइटिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गैप जरूर कीजिएगा। हमारा एक वीडियो जल्द ही आने वाला है जिसमें हम आप लोगों को क्या बताएंगे, कॉपी लिखना बताएंगे कि बोर्ड एग्जाम में जो अर्थशास्त्र की कॉपी ये कैसे लिखी जाती है। कॉपी में क्या है, देखिए सब जो हर एक सब्जेक्ट होता है सभी सब्जेक्ट का पर्टिकुलर एक कॉपी लिखने का तरीका होता है। Economics का अलग प्रकार से, जियोग्राफी का अलग तरीके से, सोशियोलॉजी का अलग तरीके से, उसके बाद में जो है आपका हिंदी का अलग तरीके से, तो सभी सभी सब्जेक्ट का जो है अलग अलग तरीका होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए पांचवा नंबर हमारा अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है। पूर्ति में कमी होने या क्या है जो पूर्ति है इसमें कमी होने या वृद्धि होने का संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ता है। जो संतुलन कीमत है इस पर प्रभाव क्या पड़ता है इसके बारे में हमें बताना है। आंसर देखिए, अन्य बातें समान रहने पर, जो अन्य बातें हैं समान रहने पर पूर्ति में क्या है कमी होने से संतुलन कीमत बढ़ जाती है। अन्य बातें जो समान रहने पर पूर्ति में कमी होने में संतुलन कीमत बढ़ जाती है, जबकि पूर्ति में वृद्धि होने से संतुलन कीमत क्या है कम हो जाती है। यहाँ पर देखिए दोनों में बताया गया कि दोनों में क्या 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 खूबी है, दोनों में जैसे संतुलन कीमत क्या क्या प्रभाव पड़ता है ये इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन थोड़ा आपको बड़ा लग रहा होगा, लेकिन देखिए इसका आंसर आपको बड़ा नहीं देना है, क्योंकि याद रखिएगा जिस प्रकार से काम उस प्रकार से दाम, जिस प्रकार से क्या है दाम होगा, जिस प्रकार से नंबर होगा, उसी प्रकार से आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। समझ में आ गया, ऐसे ही आपको लिखना है, सारी चीज़ें आपको करनी है जो बोर्ड से संबंधित हो।
तो देखिए यहाँ पर पूर्ति में कमी होने या वृद्धि होने का क्या है, कमी और वृद्धि की यहाँ पर बात हो रही है। संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ता है ये देख सकते हैं, यहाँ पर इसका आंसर हमने दिया हुआ है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं। छह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, देखिए समिष्ट अर्थशास्त्र की सीमाएं बताइए। ये आपका क्या है, लघु में भी पूछा जा सकता है, जो कि आपके छह नंबर का एक प्रश्न होता है लघु उत्तरीय का। इसमें भी ये क्वेश्चन आपका economics का पूछा जा सकता है कि समिष्ट अर्थशास्त्र की सीमाएं क्या है, बताइए, आपको आंसर बताना है। आंसर देखिए क्या है, समिष्ट अर्थशास्त्र की सीमाएं निम्नलिखित है, यानी कुछ इस प्रकार से है। बोर्ड एग्जाम में भी जब भी आप लिखिएगा तो इसी तरीके से लिखिएगा, ये नहीं कि आप डायरेक्ट ही लिखते चले जाइए एक दो नंबर, यानी जो एक का आपका ये नंबर वाला है ये डालकर आप आगे लिखते चले जाइए। आपको ये थोड़ा आपको जो टैगलाइन है ये आपको लिखना पड़ेगा कि समिष्ट अर्थशास्त्र की सीमाएं निम्नवत है या निम्नलिखित है या कुछ इस प्रकार से है। इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा ताकि एग्जामिनर को भी क्या तरीका समझ में आए कि बच्चे को तरीका मालूम है कॉपी लिखने का, कि कॉपी कैसी लिखी जाती है। समझ में आ गया। तो यहाँ पर देखिए सीमाएं क्या है। सबसे पहली है समिष्ट अर्थशास्त्र के अनेक निष्कर्ष। जो समिष्ट हमारा अर्थशास्त्र है इसका अनेक निष्कर्ष सरल रूप से क्या है, व्यक्तिगत इकाइयों की सरल क्या है संरचना पर आधारित है। दूसरा है विजातीय इकाइयों का समुच्चय पर्याय, क्या है जो विजातीय इकाइयों का समुच्चय प्राय गलत निष्कर्ष देता है, ये भी आपको समझ में आ गया। तीसरा है जनसंख्या के क्या है, जनसंख्या के भिन्न भिन्न वर्गों, यहाँ पर देखिए जनसंख्या के भिन्न भिन्न वर्गों पर समुच्चयों का विभिन्न प्रभावों का प्रभाव, विभिन्न जो प्रभावों का प्राय कोई महत्व नहीं दिया जाता है। तो ये समिष्ट अर्थशास्त्र की सीमाएं है जो उसकी देख सकते हैं आप। यहाँ पर ऐसे ही आपको क्वेश्चन लिखना है बोर्ड एग्जाम में, और सारे क्वेश्चंस को आप तैयार कर लीजिए, क्योंकि आपके जो 28 फरवरी इस बार का जो बोर्ड परीक्षा है आपका, उसी में सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप वीडियो को देख रहे हैं और आपने हमारा जो टॉपिक वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उसको तैयार कर लीजिए। एक हमने बुक का बनाया हुआ है, एक हमने क्वेश्चन बैंक का बनाया हुआ है। बुक का आपका 92 का टॉपिक है, जो कि आप हमें इंस्टाग्राम पर नहीं तो आप क्या है कमेंट में इंस्टाग्राम पर आप नहीं तो टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर मैं आपको पीडीएफ फ्री में दे दूंगा। आप आइए हमें कमेंट कीजिए कि सर हमें पीडीएफ चाहिए टॉपिक वाले का, हम आपको दे देंगे और आप तैयार कर लेंगे। तो मेरी गारंटी है स्टूडेंट 95% लाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता economics में। बस आप मेहनत करिए और जो मैं टॉपिक्स बताता हूँ उसको आप तैयार कर लीजिए। समझ में आ गया। उसके बाद में देखिए सातवां प्रश्न देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए वैयक्तिक आय की परिभाषा दीजिए। जो वैयक्तिक आय है इसका हमें परिभाषा देना है। तो देखिए वो आय जो व्यक्तियों और परिवारों को, वो आय जो व्यक्तियों और परिवारों को सभी कारकों से क्या है वर्तमान हस्तांतरण, सभी कार्यों से वर्तमान हस्तांतरण, भुगतान और कारक आय के रूप में, भुगतान व क्या है कारक आय के रूप में वास्तव में कारक आय के रूप में वास्तव में प्राप्त होती है वैयक्तिक आय कहलाती है। यहाँ पर देखिए छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन है कि वैयक्तिक आय क्या है, जो आपका वैयक्तिक आय है ये क्या होता है, इसके बारे में इसका आंसर दिया हुआ है। ये देखिए कि वो आय जो व्यक्तियों और परिवारों को, व्यक्ति और परिवारों के सभी कारकों में वर्तमान हस्तांतरण, भुगतान और कारक आय के रूप में वास्तव में प्राप्त होती है वो वैयक्तिक आय कहलाती है। समझ में आ गया। सातवां क्वेश्चन था, इसको हमने बता दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए हमारा आठवां प्रश्न आ गया है। अति लघु उत्तरीय का है, तीन तीन नंबर का है, दस नंबर पूछा जाता है, तीस नंबर जैसे आपका कंप्लीटली आपको इसी में मिल जाता है। सारे क्वेश्चंस को मैं करा रहा हूँ और जो भी आपको वीडियो चाहिए हमने प्लेलिस्ट भी बना रखा है चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं। और अभी तक हमने जो भी तैयारी करी, यानी इस साल दो दो हज़ार चौबीस की बोर्ड परीक्षा के लिए तैयारी कराई है, सभी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। सभी सब्जेक्ट का हमने बना रखा है, जाइए ढूंढिए, सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। तैयारी को अपने बेटर बनाइए। आठवां क्वेश्चन क्या है, तरलता पास क्या है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आपका प्रश्न पूछा गया है। क्या पूछा गया है, तरलता पास। आंसर देखिए क्या है, तरलता पास वो स्थित है जिसमें ब्याज की दर अति निम्न होती है। ब्याज की जो दर होती है क्या है, ये अति निम्न होती है और सभी निवेशक ब्याज दर में वृद्धि की आशा करते हैं। जो सभी निवेशक हैं, जैसे एक शेयर मार्केट हो गया, शेयर मार्केट के बारे में भी हम आपको बता दूं। देखिए सबसे पहले प्रश्न को पढ़ लेते हैं, प्रश्न के आंसर को। तो ब्याज दर अति निम्न होती है और सभी निवेशक ब्याज दर में वृद्धि की आशा करते हैं। इस स्थिति में निवेशक क्या है, बंध पत्रों को बेचकर मुद्रा जमा कर लेते हैं। तो इसी स्टूडेंट जैसे शेयर मार्केट होता है ना, डाउन और ऊपर होता है, यानी कभी घट जाता है कभी बढ़ जाता है। सेम उसी प्रकार से जो ब्याज होता है, जैसे हम पैसा लगाते हैं शेयर मार्केट में, उस पर्टिकुलर जैसे जो भी टाटा कंपनी हो गई या क्या है जियो का रिलायंस हो गया, जो भी कंपनी हो जाता है, तो उसी से रिलेटेड ही आपका एक प्रकार से एग्जांपल मैंने दिया है, तरलता पास क्या होता है। समझ में आ गया स्टूडेंट। उसके बाद में देखिए नौ नंबर क्वेश्चन, नौ नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या औसत बचत प्रवृत्ति का मूल्य ऋणात्मक हो सकता है, यदि हाँ तो कब? मैं बताइए कि क्या जो औसत है ये प्रवृत्ति का मूल्य ऋणात्मक हो सकता है, यदि हाँ तो कब होगा, ये आपको बताना है। तो आंसर देखिए क्या है, हाँ औसत बचत प्रवृत्ति का मूल्य ऋणात्मक, जो औसत बचत प्रवृत्ति का मूल्य क्या है ऋणात्मक हो सकता है, ये तब होता है जब यहाँ पर देखिए उपभोग आय और जब औसत उपभोग प्रवृत्ति क्या है ए पी सी ए में हो जाती है, वन में हो जाती है, तो ये औसत बचत प्रवृत्ति का क्या है मूल्य ऋणात्मक हो सकता है। यदि हाँ तो इस प्रकार से आप एग्जाम्पल के थ्रू समझा सकते हैं, तीन नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद में देखिए दस नंबर हमारा प्रश्न क्या पूछा गया है, कागजी कर से क्या अभिप्राय है। जो कागजी कर है यानी यहाँ पर देखिए कागजी कर से अभिप्राय क्या है इसके बारे में बताना है। आंसर देखिए क्या है, कागजी कर से अभिप्राय उन करों से है जिनसे कभी भी क्या है, जिनसे कभी भी बहुत अधिक राजस्व का संग्रह नहीं हुआ है, जैसे संपत्ति कर, उप क्या है, उपहार, उपहार और संपत्ति शुल्क आदि, ये कागजी कर कहलाते हैं। समझ में आ गया स्टूडेंट। देखिए समझने के लिए आपको क्या करना है, आपको वीडियो को रोक कर भी क्वेश्चन को लिख लीजिए, याद कर लीजिए, बोर्ड एग्जाम में आ जाएगा। और इसको देखिए क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा आगे जो हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न आएगा। तो इस video में जो हमारा 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने बता दिया है जो class 12 economics की तैयारी के लिए बेहतर बना सकता है। और भी मैंने वीडियोज बनाए हुए हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न पर, जाकर आप चैनल पर देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, अब हमारा आ चुका है महत्वपूर्ण, क्या आ चुका है महत्वपूर्ण अर्थशास्त्र का लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर भी हम इसमें बताएंगे। जिस तरह से आपका बोर्ड एग्जाम में 6 प्रश्न पूछा जाता है, खासकर अर्थशास्त्र में, वो भी 6 नंबर का एक एक प्रश्न होता है। इस video में मैं आपको आंसर बताऊंगा और कितने शब्दों में लिखना है ये भी बताऊंगा। समझ में आ गया? यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला जो प्रश्न क्या पूछा गया है economics का, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या है। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है class 12 economics का, क्या है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या है। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण जो विशेषताएं इसके बारे में हमें बताना है। आंसर देखिए क्या है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं निम्नलिखित है या कुछ इस प्रकार से, जैसा कि मैंने आपको बताया था, निम्नलिखित है, निम्नवत है, या इसका क्या कुछ इस प्रकार से है। तो देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं निम्नलिखित है, यानी इस प्रकार से है। सबसे पहला आपका भूमि तथा पूंजी का निजी स्वामित्व, जो भूमि और क्या है, भूमि तथा पूंजी का निजी स्वामित्व। दूसरा है लाभ अर्जन की एकमात्र उद्देश्य होता है। उसके बाद में मैं दिखा दूं आपको, एक उद्देश्य होता है। तीसरा है मांग एवं पूर्ति की बाजार की स्वतंत्र दशाएं। चौथा है हमारा सरकार अर्थव्यवस्था में क्या है सामाजिक न्याय, विकास तथा क्या है स्थिरता का ध्यान रखती है। ये हमारा क्वेश्चन पूछा गया था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या है, वो कुछ इस प्रकार से है। देखिए इतने में ही आपको लिखना है, 6 नंबर मिल जाएगा। ज़्यादा बड़े में आपको देने के क्वेश्चंस की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो इसका लिमिट है यानी शब्द जो पूछा गया कि भैया इतने शब्द में आप लिख देंगे तो मैं 6 नंबर दे दूंगा। कौन कह रहा है? एग्जामिनर। तो आपको 50 से लेकर क्या है, 50 से लेकर 75 वर्ड में या लिख सकते हैं स्टूडेंट, इसका आंसर आपको 6 नंबर दे दिया जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। देखिए पहला क्वेश्चन का आंसर हमने बता दिया कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में ये 4 प्रकार की चीज़ें शामिल हैं, इनकी विशेषताएं भूमि तथा पूंजी का निजी स्वामित्व, लाभ अर्जन की एकमात्र ये उद्देश्य है, और मांग एवं पूर्ति बाजार की स्वतंत्र दशाएं, और सरकार अर्थव्यवस्था में सामाजिक न्याय तथा क्या है इस विकास स्थिरता का ध्यान रखती है। ये कुछ इस प्रकार से हमारी विशेषताएं जो कि हमने बता दिया है, देख सकते हैं। video को रोक कर भी क्वेश्चंस को लिख सकते हैं, क्योंकि इसको लिखने में मुझे बहुत मेहनत लगा है और आपकी तैयारी के लिए क्या है, हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि बहुत ही कम और क्या है बहुत कम समय है आपके बोर्ड के पेपर के लिए, तो इसीलिए तैयारी में लग जाइए। हम भी तैयारी आपके करा रहे हैं और जो मैं बता रहा हूँ उसको आप तैयार कर लीजिए, नहीं आएगा तब आप बताना क्या है। जो मैं बता रहा हूँ, जो मैं कह रहा हूँ, टॉपिक वाला video देख लीजिए, और भी जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ उसको आप देख लीजिए, नहीं आएगा फिर आप बताना, क्योंकि मेरी गारंटी है आप अच्छा मार्क्स लेकर आओगे। बस मेहनत कीजिए और जो भी मैं सारी चीज़ें बताता हूँ उसको आप लिखिए। समझ में आ गया। दूसरा देखिए क्या है, किसी अर्थव्यवस्था में, किसी अर्थव्यवस्था में समरस अंतिम व्यय, अंतिम व्यय समरस साधन अदायगी, क्या अदायगी के बराबर क्यों होता है, व्याख्या कीजिए। आंसर देखिए क्या है, किसी भी देश का अंतिम व्यय उत्पादन के अंतिम व्यय उत्पादन के सभी साधनों की आय, सभी साधनों की आय के बराबर होना चाहिए। इसमें मध्यवर्ती वस्तुओं पर, जो इसमें मध्यवर्ती वस्तुओं पर किए गए किए गए व्यय को शामिल नहीं किया जाता है। इसका सीधा अर्थ यह है कि सभी फर्मों द्वारा, इसका जो सीधा अर्थ यह है कि सभी फर्मों द्वारा क्या है, प्राय आय को उत्पादन के सभी साधनों, उत्पादन के सभी साधनों के बीच वेतन मजदूरी, सभी साधनों के बीच क्या है, वेतन मजदूरी, लाभ, ब्याज, लाभार्जन तथा किराए के रूप में वितरित किया गया। तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉमा हमने लगा रखा है ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आए कि उत्पादन के सभी साधनों के बीच वेतन, मजदूरी, लाभ, फिर यहाँ पर ये देखिए ब्याज है आपका, ये जा है, देखिए ब्याज, लाभार्जन तथा किराए के रूप में वितरित किया जाता है। तो ये जो आपका प्रश्न पूछा गया था, क्या पूछा गया था कि किसी अर्थव्यवस्था में क्या है, किसी अर्थव्यवस्था में क्या है, समरस्त समरस्त अंतिम व्यय समरस्त साधक अदायगी क्या है, अदायगी के बराबर क्यों होता है, व्याख्या कीजिए। तो इसके बारे में इतना ही आंसर आप लिख दीजिएगा, एग्जामिनर आपको छः नंबर क्या है कंप्लीटली दे देगा। समझ में आ गया? चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। देखिए हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन आ चुका है। तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, मुद्रा के मूल्य का संचय कार्य क्या है, महत्व बताइए। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था दस प्रश्न हमने बहुविकल्पीय को बता दिया है, दस प्रश्न हमने लघु उत्तरीय को बता दिया है। अब हमारा छह प्रश्न जो आपका बोर्ड एग्जाम में पूछा था, एक प्रकार से जो सीरियल यानी सीरियल की तरह मैं आपको बताऊंगा, जिस तरह से पेपर में आपके क्वेश्चंस आते हैं सेम उसी तरीके से इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। बस आपको इस वीडियो में क्या नहीं मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा स्टूडेंट, यहाँ पर आपको जो हमारा विस्तृत यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उसका मैं आंसर नहीं दे सकता, क्योंकि उसका मैं एक एक का आंसर मैं देने बैठा तो उसका क्या है लमसम में क्या है एक मिनट, जो एक क्वेश्चन का आंसर के लिए आपको क्या है दस से बारह मिनट लगेगा हमें क्या है एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए, और उसका काफ़ी उस तरह से मतलब जो उसका आंसर है लिखने में काफ़ी टाइम वेस्ट होता है, और आप लोग वीडियो को पूरा देखते नहीं है तो इसीलिए मैं नहीं लिख कर लेकर आया, नहीं तो मैं लिख कर डेफिनेटली लेकर आता, क्योंकि बहुत कम समय बचा है और तैयारी में सोच रहा हूँ स्टूडेंट, और मैं टॉपिक वाला जो वीडियो बनाया हूँ और जो मैं तैयारी आप लोगों को करा रहा हूँ, इसी में क्या है, मैं हर पर डे क्या है जो सब्जेक्ट यानी पर डे हमें दो वीडियोज बनानी पड़ती है, पर डे दो वीडियोज के लिए हमें क्या है टॉपिक्स ढूंढना और सारी चीज़ों को करना, लिखने टाइम बहुत हमारा जाता है। तो इसीलिए क्या है हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं और मैं आपको बता भी रहा हूँ कि किस तरह से आपको क्वेश्चन को तैयार करना है। तो तीसरा जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि मुद्रा के मूल्य का संचय कार्य का महत्व बताइए, आंसर देखिए क्या है।
मूल्य के संचय का अर्थ धन, मूल्य क्या है, मूल्य के संचय का अर्थ धन, जिसको हम क्या है वेल्थ, वेल्थ का मुद्रा के रूप में संचय है। जब मुद्रा प्रचलन में क्या, जब मुद्रा जो है प्रचलन में थी तब लोग मूल्यवान वस्तुओं के रूप में संचय किया करते थे। यानी कुछ इस प्रकार से भी इसका आप समझ सकते हैं, एक प्रकार से छोटा परिभाषा है इसका। इसका जो महत्व है कुछ इस प्रकार से पॉइंट वाइज दिया हुआ है। देखिए सबसे पहला क्या है, मुद्रा के रूप में कई, क्या है, मुद्रा के रूप में कई बचत में उच्च कोटि की तरलता पाई जाती है। ऐसा वस्तुओं की स्थिति में संभव है, जो ऐसा जो वस्तुओं के क्या है स्थिति में संभव है। दूसरा है कि मुद्रा के रूप में बचत को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से लाया जा सकता है, क्या है, लाया ले जाया जा सकता है, विशेषकर पत्र मुद्रा को। मुद्रा के रूप में बचत एक स्थान से दूसरे स्थान से क्या है आसानी से लाया ले जाया जा सकता है, लेकिन विशेषकर क्या है पत्र मुद्रा को, यानी एक प्रकार से एग्जाम्पल भी इसका दिया हुआ है। अब काफ़ी स्टूडेंट का कोई डाउट रहता है कि स्टूडेंट कि सर जो क्वेश्चंस आते हैं लघु उत्तरीय का कितने शब्दों में, तो जैसे मैंने बताया आपको 50 से 75 शब्दों के बीच में आपको दे देना है, इससे ऊपर भी जाइए लेकिन 100 शब्द के नीचे ही रहिए, यानी 50 से 100 शब्दों के बीच में ही रहिए, ज़्यादा उड़िए मत, क्योंकि 6 नंबर का क्वेश्चन है। और भैया मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको यही सारे क्वेश्चन को लिखने में काफ़ी टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि 3 घंटे का है। अब आपको एक प्रकार से घर पर ही रहकर एक वीक में जो आपका संडे, जैसे अब आपका क्या खेलने कूदने का समय जा चुका है, तो आप प्लीज़ अब खेलिए कूदिए मत, ज़्यादा मत खेलिए, ये नहीं कि मैं मना कर रहा हूँ, आप समय निकाल लिए और समय से खेलिए, लेकिन जो पढ़ाई है आप उस पर ज़्यादा विशेष करके ध्यान दीजिए। और आप हर एक वीक जैसे संडे हो गया उसमें आपको अपना टेस्ट लीजिए, सारे क्वेश्चंस को आप रिवीजन कीजिए कि हमने जो अभी तक पढ़ा है 7 दिन में 6 दिन में, क्या वो मुझे आता है या नहीं आता है। और उसी दिन क्या है आप अपना एक 3 घंटे का शेड्यूल बना लीजिए कि हमें 3 घंटे में पेपर हल करना है। उसी तरीके से आपकी तैयारी पता चल जाएगी कि भैया सारे क्वेश्चंस को आप कर पाए क्या है कर ले जा रहे हैं या नहीं ले जा रहे हैं। तो इसी तरीके से आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए दूसरा क्या है, मुद्रा के रूप में बचत को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता है, जैसा कि हमने बता दिया। तीसरा है मुद्रा को छोटे से क्या है, मुद्रा को छोटे से छोटे मूल्य के सिक्कों तथा नोटों के रूप में बचा कर रखा जा सकता है। तो ये भैया मुद्रा का कार्य है, मुद्रा के मूल्य का संचय कार्य का क्या है, ये महत्व बताया गया है। इतने शब्दों में आप लिख दीजिएगा। और मैंने देखिए स्टूडेंट, मैं क्या इसलिए बता रहा हूँ आपको लिखने के लिए, याद करने के लिए, कि जो आपका क्वेश्चन बैंक और जो बुक होता है उसमें काफ़ी बड़े होते हैं, वहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं स्टूडेंट, इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि आप इसको लिख लीजिए आराम से, वीडियो को रोक कर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, टेस्ट भी ले लीजिए, तैयारी आपकी अच्छी हो पाए। समझ में आ गया। और आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर कीजिए, जो भी हमारे पास पीडीएफ होंगे, क्या है जो भी सब्जेक्ट का होगा मैं आपको दे दूंगा कि फ्री में देखिए पीडीएफ मैं आपको देता हूँ। और टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और जो भी डाउट है आप हमें इंस्टाग्राम पर जो है पूछ सकते हैं, लिंक मैंने दोनों का दे दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। चौथा देखिए क्या है, देखिए चौथा प्रश्न है लघु उत्तरीय का, प्रत्याशित निवेश और यथार्थ निवेश में क्या अंतर है। जो प्रत्याशित निवेश और यथार्थ निवेश है इसमें हमें अंतर बताना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला प्रत्याशित निवेश में देखते हैं। सबसे पहला है कि ये निवेश के वंचित स्तर, ये जो निवेश है ये वंचित स्तर को व्यक्त करता है। दूसरा है एक लेखा वर्ष के दौरान, एक लेखा वर्ष के दौरान प्रत्याशित निवेश प्रत्याशित बचत के बराबर हो भी सकता है और नहीं भी, ये प्रत्याशित निवेश हो गया। और एक और है यहाँ पर देखिए, आय का संतुलन स्तर वहाँ निर्धारित होता है जहाँ पर क्या है प्रत्याशित निवेश बराबर क्या है, ये देखिए प्रत्याशित निवेश बराबर प्रत्याशित निवेश हो, या देखिए देख सकते हैं प्रत्याशित निवेश और प्रत्याशित निवेश दोनों यहाँ पर इसका मतलब इसका अपोजिट यहाँ पीछे लग जाएगा। समझ में आ गया प्रत्याशित निवेश क्या होता है। अब देखिए यथार्थ निवेश क्या होता है। देखिए दोनों में हमें क्या बताना है, क्या प्रत्याशित निवेश और अर्थात निवेश में हमें अंतर यानी डिफरेंस बताना है। ये भी पूछा जा सकता है कि इसमें विभेद कीजिए, तो यानी ये दोनों का एक ही है, विभेद कह लीजिए या अंतर कह लीजिए, ये सारी चीज़ें क्या है एक ही है। इसी तरीके से आपको आंसर देना है। देखिए यथार्थ निवेश में देखिए क्या है, ये यह निवेश के प्राप्त क्या है, ये निवेश के प्राप्त स्तर को व्यक्त करता है। एक लेखा वर्ष, एक लेखा वर्ष के दौरान निवेश सदा क्या है यथार्थ बचत को बराबर होता है। जो निवेश है ये सदा क्या है अर्थात बचत के बराबर होता है। यथार्थ निवेश आय के संतुलन स्तर, आय का जो संतुलन स्तर के निर्धारण में कोई उपयुक्तता नहीं रखता। तो ये यथार्थ निवेश और प्रत्याशित निवेश है, जैसा कि देख सकते हैं। अब जब पेपर में आप लिखिएगा तो इसी तरीके से आप क्या एक ब्लैक स्केच की सहायता से, पटरी की सहायता से एक लाइनों को ऐसे खींच लीजिएगा और राइटिंग से अच्छे से जो है गैप करके, जैसा कि आप पर देख सकते हैं मैंने गैप नहीं किया है क्योंकि जो इसमें जगह बहुत कम था, लेकिन आप प्लीज़ गैप करके, क्योंकि आपके पास कॉपी में 28 से क्या है 31 पेज होते हैं, तो उसमें आपको भरना है कॉपी को। ए बी कॉपी ले सकते हैं, लेकिन आप सारे क्वेश्चंस को ज़्यादा बड़े बड़े में मत लिखिएगा, छोटे छोटे लिखिए, राइटिंग से लिखिए, ज़्यादा गैप मत कीजिएगा, छोटा गैप कीजिए कि पढ़ने के लायक हो। इसी तरीके से कीजिएगा और आप क्वेश्चन लिख सकते हैं बड़े ही आराम से राइटिंग से। समझ में आ गया। तो चौथा क्वेश्चन था, इसको भी हमने आंसर बता दिया जैसा कि आप देख सकते हैं। अब चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। देखिए स्टूडेंट, अब हमारा आ चुका है पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न क्या पूछा गया है मैं दिखा दूं आपको। ये पांचवा प्रश्न है, सरकारी बजट का क्या महत्व है। पांचवा प्रश्न पूछा गया कि सरकारी जो बजट हो इसका महत्व क्या है, ये हमें बताना है। आंसर देखिए क्या है, सरकारी बजट का महत्वपूर्ण निम्नांक क्या है या निम्नलिखित, सरकारी बजट का महत्वपूर्ण निम्नलिखित है, यानी कुछ इस प्रकार से है, जैसा कि हमने बताया निम्न प्रकार से, निम्नवत है, ये सारे एक ही है। देखिए सबसे पहला है, ये प्राथमिक घाटे को क्या, ये प्राथमिक घाटे को प्रतिबिंबित क्या है, प्रतिबिंबित करता है। ये सभी घाटे मिलाकर मिलकर या सभी घाटे मिलाकर मिलकर देश में वित्तीय अनुशासन की मात्रा को बताते हैं। घाटों का उच्च स्तर, घाटों का जो क्या है उच्च स्तर देश में आर्थिक स्थिरता, देश में आर्थिक जो स्थिरता की ऊंची मात्रा को बताता है। ये सबसे पहला पॉइंट हो गया। दूसरा है सरकारी बजट आय तथा धन के वितरण में, जो सरकारी बजट आय तथा धन के वितरण में समानता प्राप्त करने के लिए सरकार द्वारा, समानता प्राप्त करने के लिए सरकार द्वारा किए प्रयत्नों को प्रतिबिंबित करता है। जो किए गए पर, पर, जो आपका प्रयत्न है इसको क्या प्रतिबिंबित करता है ये सरकारी बजट। तीसरा इसमें देखिए, तीसरा भी पॉइंट है, सरकारी बजट राजकोषीय नीति का एक महत्वपूर्ण उपकरण है। जो सरकारी बजट है ये राजकोषीय नीति का एक ये महत्वपूर्ण उपकरण है। अक्सर इसका उपयोग, जो अक्सर इसका जो उपयोग है देश में क्या स्फूतिक या अस्फुतिक अंतराल की स्थितियों में ठीक करने के लिए किया जाता है। तो ये जो सरकारी बजट है, जैसा कि हमने बताया, सरकारी बजट जो कि निर्मला सीतारमण, जो निर्मला सीतारमण जी हैं, क्या जो निर्मला सीतारमण जो भारत की वित्त मंत्री हैं, इनके अंडर में जो सरकारी बजट का एक साल में क्या पूरा वो आता है कि सरकारी बजट भैया ये इस साल का कितना था, यानी जैसे कि 2023 का भी अभी आया है जो आपका दिसंबर में आया था सरकारी बजट का, इसका कि क्या था, मतलब शेड्यूल क्या था, क्या क्या हुई, सारी चीज़ें आई थी सरकारी बजट से रिलेटेड। तो निर्मला सीतारमण जी इसके वित्त मंत्री हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा। Economics के आप स्टूडेंट हैं, इतना नहीं जानते तो आप भैया क्या जानते होंगे। जित, जितने को भी कमेंट में इसका आंसर क्या है, जितने को भी इसका आंसर आता था कमेंट में जरूर बताइए कि सर मुझे आता था। पांचवें जो सर क्या है, भारत के जो वित्त मंत्री है, प्रेजेंट टाइम की मैं बात कर रहा हूँ, अलग नहीं। छः नंबर हमारा आखिरी प्रश्न है इस वीडियो का, क्या है, अदायगी संतुलन लेखा क्या दिखाता है। जो अदायगी संतुलन लेखा ये क्या दिखाता है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा है। उसके बाद में भुगतान संतुलन लेखा के दो भागों का नाम बताइए। तो इसका आंसर देखिए क्या है, अदायगी संतुलन एक देश के क्या है, अदायगी जो संतुलन एक देश के शेष, एक देश के शेष विश्व के साथ साथ निश्चित अवधि के बीच, निश्चित क्या है, अवधि के बीच किए गए सभी आर्थिक लेन देनों को क्या है, सभी जो आर्थिक लेन देनों का लेखा ब्यौरा होता है। जो लेखा क्या है, ये ब्यौरा होता है। प्रत्येक देश विश्व के अन्य देशों, जो प्रत्येक देश होता है ये विश्व के क्या है, अन्य देशों के साथ आर्थिक लेन देन कराता है या करता है। अदायगी संतुलन इन प्राप्तियों, इन प्राप्तियों तथा भुगतानों का एक क्या है, लेखा ब्यौरा होता है। समझ में आ गया। यहाँ पर क्या है, दो भागों का नाम बताना है, तो वो दो भाग जो है इस तरह से, सबसे पहला है चालू खाता तथा दूसरा है पूंजी खाता। ये इस तरह से देख सकते हैं। इतना आप लिख देंगे भैया तो छः नंबर आपको मिल जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं ज़्यादा बड़ा में वैसे देखा जाए, ये जो प्रश्न आपका पूछा गया था ये वाला छः नंबर वाला, इसका आंसर बहुत बड़ा दिया हुआ था क्वेश्चन बैंक में भी और बुक में भी, लेकिन इसको हमने शॉर्ट करके इस तरह से लेकर आया हूँ कि एग्जामिनर को भी भैया क्या डाउट नहीं होगा, वो पढ़ेगा कि भैया देखेगा सही है, जितने शब्दों में होना चाहिए वो हो सकता है। समझ में आ गया। इस तरह से आप आंसर लिखिएगा। सारी चीज़ों को हमने बताया है, बस आप क्वेश्चंस को तैयार कर रहते रहिए और हम भी तैयारी आपकी अच्छे से करा रहे हैं। तो फिलहाल के स्टूडेंट आज की इस वीडियो में जो कि सारे क्वेश्चंस को हमने बता दिया है, हमने छः क्वेश्चन आपके क्या है लघु उत्तरीय का भी बता दिया जो कि प्रश्न सहित उत्तर था। दस प्रश्न हमने क्या है अति लघु उत्तरीय प्रश्न का भी बताया है जो क्या है आपके तैयारी को अच्छे से इम्प्रूव करेगा। और हमारा दस जो है बहुविकल्पीय प्रश्नों को भी बताया है, यानी इस तरह से बताया जिस तरह से आपके पेपर में पूछा जाता है सारे क्वेश्चन। तो तैयार कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके।